हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग। तो आज की इस video पर मैं आपको तीन ऐसे caption generator ke baare me बताने वाला हूं जिनमें आप फ्री में ऑटो कैप्शन जनरेट कर सकते हो और ये तीनों के तीनों ऐप्स में 100% एक्यूरेसी के साथ हिंदी एंड इंग्लिश में कैप्शन जनरेट कर सकते हो। तो video को लास्ट तक जरूर से देखना अगर आप फ्री caption generator की तलाश में हैं। तो चलिए video को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, चलिए हम फर्स्ट एप्लीकेशन से स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है Zemo, जो कि आपको इजीली गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाता है। तो आप प्ले स्टोर को ओपन करके जस्ट सर्च के ऊपर क्लिक करना, फिर Zemo लिख के आप सर्च करना, स्टार्टिंग में ही आ जाएगा। फिर यहाँ से आप इसे इंस्टॉल कर लेना। ओके, तो हम फर्स्ट एप्लीकेशन का नाम जान चुके हैं जो कि है Zemo। कहाँ पे मिलेगा वो भी हम जान चुके हैं। अब चलिए हम ये देखते हैं कैसे हम इसमें बिल्कुल फ्री में ऑटो कैप्शन जनरेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। नाउ यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन से देखने को मिल रहे होंगे, जिनमें कि आपको यहाँ पे कुछ प्रीव्यू भी देखने को मिल रहा होगा, मतलब कि जिस टाइप का कैप्शन आप इस एप्लीकेशन से जनरेट कर सकते हो वो सारा यहाँ पे आपको कुछ डिजाइन्स भी देखने को मिल जा रहा है। जैसे कि आप देख पा रहे हो सारे काफ़ी कमाल कमाल के डिजाइन है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कैसे कैप्शन जनरेट करना है। सो कैप्शन जनरेट करने के लिए आपको यहाँ पे एक न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ आप क्लिक करोगे देन आपके डिवाइस में जितना भी वीडियोज होंगे वो सारे video यहाँ पे आ जाएगा। अब जिसमें आप कैप्शन जनरेट करना चाहते हो उस video को आपको जस्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, जैसे कि मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, तो आपका जो video होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा और आपके सामने यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे। ठीक है, अब इनमें आपको यहाँ पे एक स्पोकन लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आपको सिंपली से यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करके आपको सबसे पहले लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, जिस लैंग्वेज में आप कैप्शन जनरेट करना चाहते हो या फिर जो लैंग्वेज आपके video में बोला जा रहा हो। जैसे कि हमारे video में हिंदी में बात की जा रही हो तो हम यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट कर सकते हैं। इंग्लिश में अगर बात किया जा रहा होगा तो आप यहाँ से इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो जो भी लैंग्वेज होगा उसे जस्ट आप यहाँ सर्च के ऊपर क्लिक करना, हिंदी है तो हिंदी लिखो, यहाँ हिंदी आ जाएगा, फिर से सेलेक्ट कर लेना। ठीक है, एंड हाँ, ये जो आपको यहाँ पे वाटरमार्क देखने को मिल रहा है ना, इसे आप कैसे रिमूव कर सकते हो बिल्कुल फ्री में, उसका भी हमारे पास जुगाड़ है। ठीक है, तो उसका आप टेंशन ना लो, मैं आपको video के लास्ट में बता दूंगा कि कैसे आप ये जो वाटरमार्क वगैरह आता है उसे आप हटा सकते हो। ठीक है, फिलहाल हम यहाँ पे फ्री में कैप्शन को जनरेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लिया। अब उसके नीचे आपको कुछ ऑप्शन से देखने को मिलते हैं जो कि प्रीमियम ऑप्शन है, जैसे कि ये ai इमोजी, इसे अगर आप यहाँ सेलेक्ट करोगे तो आपको इसका जो सब्सक्रिप्शन होता है वो लेना पड़ेगा, तो इसे आप यहाँ पे ना ही करो और इसकी कोई ज़रूरत है भी नहीं। ठीक है, तो ये हो चुका। अब यहाँ पे आपको एक प्रीसेट ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे देन आप यहाँ से कुछ चीज़ों को सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि ऑटो हाईलाइट। ऑटो हाईलाइट से बेसिकली ये होता है ना कि अगर आपका कोई सेंटेंस है, उस सेंटेंस में कोई एक वर्ड अगर इंपॉर्टेंट है या फिर हाईलाइटिंग वर्ड है तो उसको ये हाईलाइट कर देगा, बस सिंपल सा बात है ये, ठीक है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे एक मैक्स कैरेक्टर लिमिट का ऑप्शन मिलता है पर लाइन, मतलब एक लाइन में सबसे ज़्यादा कितना वर्ड्स होने चाहिए, तो उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे ट्वेंटी रख लेता हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पे बैक कर सकते हो। अरे यार ये तो पूरा ही बैक हो गया, <laughs> तो इसके ऊपर हम फिर से क्लिक कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमने सारे सेटिंग्स को कर लिया। अब उसके बाद सिंपली से आपको रिकॉग्नाइज के ऊपर क्लिक करना है। रिकॉग्नाइज के ऊपर आपको क्लिक करो, देन यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगा। एंड प्रोसेसिंग स्टार्ट होने के साथ ही आपका कैप्शन जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको जस्ट थोड़ा सा वेट करना है एंड ऑटोमेटिकली आपका जो कैप्शन होगा वो यहाँ पे जनरेट करके आपको मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। आप देख पा रहे हो यहाँ पे हमारा जो कैप्शन है वो जनरेट करके हमें मिल चुका है और कुछ इस तरह का डिजाइन में मिला है जो कि काफ़ी कमाल का लग रहा है, आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। अब ये जो डिज़ाइन है इसे अगर आप चेंज करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। जैसे कि इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे टेम्पलेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पे सारे के डिज़ाइन आपके सामने है। अब इनमें से जो आपको अच्छा लगता है उसे सेलेक्ट करो, इसे सेलेक्ट करो कुछ ऐसा आ जाएगा, इसे सेलेक्ट करो तो कुछ ऐसा, ठीक है। आप यहाँ देख पा रहे हो। तो जो आपको सही लगता है उसे आप यहाँ से चूज कर सकते हो, जैसे कि ये सभी काफ़ी सही वाले, ठीक है। तो जो सही लगे उसे सेलेक्ट करना, जैसे कि ये सभी काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, आप देख पा रहे हो, ठीक है। ये वाला तो काफ़ी मस्त लग रहा है मतलब मुझे, तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ से आप इसे देख सकते हो प्ले करके कुछ इस तरह का है, ठीक है। फिर इसका साइज, इसका आपको लोकेशन वगैरह भी चेंज कर सकते हो, लाइक इसके ऊपर क्लिक करके आप इसे सेंटर वगैरह में कर लेना, सेंटर में अच्छा रहता है इसलिए सेंटर कर लेना है, ठीक है। तो देख सकते हो कुछ इस तरह से यहाँ पे कैप्शन हमारा जनरेट हो गया। तो इनमें से आपको जो डिज़ाइन सही लगता है उसी को आप यहाँ रखना, जैसे कि मैं इसी को रख लेता हूँ, काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब कि लग रहा है जैसे कि पीसी वगैरह से इसे हमने एडिट किया है, ठीक है। तो इसलिए मैं ये डिज़ाइन रख रहा हूँ, आपको जो सही लगे उसे आप रखना, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से कैप्शन जनरेट किया जाता है। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए एक्सपोर्ट के ऊपर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है, एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर लेना, फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। देन आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो रेजुलेशन वगैरह को, जैसे कि मैं यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, फिर एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना, तो आपके डिवाइस में आपका ये जो video है वो सेव हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप इस एप्लीकेशन में कैप्शन को जनरेट कर सकते हो। एंड हाँ, इस एप्लीकेशन के बारे में एक चीज़ बताना बहुत ही ज़रूरत है, मतलब कि ज़रूरी है, ठीक है। जैसे कि ये जो एप्लीकेशन है ना वो फ्री में तीन बार ही आपको कैप्शन जनरेट करने को देगा। उसके बाद अगर आप यहाँ पे कैप्शन को जनरेट करना चाहोगे तो ये बोलेगा या तो आप सब्सक्रिप्शन लो या फिर आप हमारा एक ऐड देखो, तो आप ऐड को देख लेना, देन आप बिल्कुल फ्री में इसे यूज़ कर पाओगे, ठीक है। मतलब एक ऐड देख लेने से आप इसे यूज़ कर पाते हो, ठीक है। तो ऐड देख लेना, मतलब अगर सब्सक्रिप्शन नहीं लेना चाहते हो, बिल्कुल फ्री में यूज़ करना चाहते हो तो एक बार इसका जो ऐड होता है उसे आप देख लेना, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट एप्लीकेशन था। अब सेकेंड एप्लीकेशन बिल्कुल ही फ्री है, मतलब उसमें आपको ऐड वगैरह भी नहीं देखना पड़ता है, जिसका नाम है captions और हाँ, ये जो कैप्शन है ना, मतलब ये जो एप्लीकेशन है, ये अभी के टाइम पे गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल नहीं है, तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको हमारे WhatsApp Channel पे मिल जाएगा, ठीक है। और WhatsApp Channel का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में है, तो video के डिस्क्रिप्शन में आप जाओ एंड वहाँ से हमारे WhatsApp Channel पे चले जाओ, फिर वहाँ से आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। देन इसे आप ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। नाउ अब आपको यहाँ पे क्रिएट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ आप क्लिक करोगे देन आपके सामने एक सबटाइटल का ऑप्शन आ जाएगा, इसे को आपको सेलेक्ट करना है। इसे सेलेक्ट करने के बाद आपको जस्ट यहाँ पे अपना video को सेलेक्ट कर लेना है जिसमें आपको कैप्शन ऐड करना चाहते हो। जैसे कि मैं इस बार ये वाले video को सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर यहाँ पे आपको जस्ट कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक करोगे देन आपके सामने दो ऑप्शन आएगा। सबसे पहले कि किस लैंग्वेज में आपका जो video है वो है, मतलब किस लैंग्वेज में बात किया जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले इसके ऊपर क्लिक करना एंड जो लैंग्वेज में बात किया जा रहा है उसे सेलेक्ट करना। अगर इंग्लिश में बातचीत हो रहा है तो आप यहाँ इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हो, हिंदी में अगर हो रहा है तो आप यहाँ पे हिंदी जस्ट सर्च करना एंड इसे सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। फिर किस लैंग्वेज में आप कैप्शन चाहते हो वो भी जस्ट आप यहाँ चूज कर सकते हो। मतलब कि अगर आपका video में हिंदी में बात किया जा रहा है लेकिन आपको कैप्शन इंग्लिश में जनरेट करना है तो आप यहाँ पे ट्रांसलेशन के ऊपर क्लिक कर सकते हो एंड अगर इंग्लिश में चाहते हो तो आप यहाँ पे इंग्लिश को सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शंस आते हैं, एक AI ट्रांसलेशन और एक AI डब। तो हमें तो सिर्फ ट्रांसलेट करना है, अगर आप करना चाहते हो तो इसी को सिर्फ रखना है एंड अप्लाई करना है, ठीक है। फिर जो लैंग्वेज में आप ट्रांसलेट करना चाहते हो उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, इंग्लिश में कर सकते हो या फिर आप फ्रेंच में कर सकते हो, ओडिया में कर सकते हो, किसी भी लैंग्वेज में आप यहाँ से उसको ट्रांसलेट कर सकते हो। बट हमें कोई भी ट्रांसलेशन नहीं चाहिए, हिंदी में बोल रहे हैं हिंदी में ही हमें चाहिए यहाँ पे कैप्शन, तो मैंने यहाँ पे नो ट्रांसलेशन को रखा है, ठीक है। फिर ऐड कैप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे आपके सामने भी कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। कोई टेंशन की बात नहीं, जस्ट आप यहाँ इसे कट कर दो, ठीक है। कट कर दोगे, मतलब सब्सक्रिप्शन लेना ही नहीं है हमें, ठीक है। कट कर दो, फिर यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना। देन यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगा और आपको सिर्फ थोड़ा सा वेट करना होगा और उसके बाद आपका जो ये कैप्शन है वो जनरेट होकर आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा हम यहाँ वेट कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो कैप्शन है वो हमें जनरेट करके मिल चुका है, आप देख पा रहे हो, ठीक है। और इस टाइप का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि वायरल भी होते रहता है इस टाइप का captions में। तो इसे जहाँ आपको सही लगे वहाँ पर आप इसे अरेंज कर लेना, जैसे कि ये थोड़ा ऊपर है तो इसे मैं यहाँ पे रख लेता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे कैप्शन को जनरेट कर सकते हो। अब इसमें अगर आपको कोई डिज़ाइन वगैरह बदलना हो तो आपको यहाँ पे एक एसेट्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसके ऊपर आप क्लिक करके इसका डिज़ाइन वगैरह को आप बदल सकते हो, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ प्रीसेट मिल जाता है, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का डिज़ाइन मिल जाते हैं देखने को। मतलब यहाँ पे आपको एनिमेशन मिल जाएगा कि किस एनिमेशन में आप रखना चाहते हो। आप यहाँ देख पा रहे हो, प्रीव्यू आपको यहाँ दिखेगा, ठीक है, देख सकते हो। इनमें से जो आपको सही लगेगा उस एनिमेशन को आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। फिर यहाँ पे आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो, फिर ये सभी चीज़ें हैं यहाँ पे, ठीक है। तो जो जैसा आपको सही लगे उस तरीके से रखना, फिर अप्लाई कर देना। देन आप देख पाओ कुछ इस तरह का यहाँ पे जो एनिमेशन है वो आपका बन के रेडी हो गया।
ठीक है? तो इस तरीके से इसका जो एनिमेशन वगैरह उसे भी आप यहाँ चेंज कर सकते हो। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए फिर आपको एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको जस्ट फुल एचडी को सेलेक्ट करके एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना तो आपको जो video होगा वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। और मैं फिर से बोल रहा हूँ, आपको कभी भी सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, ठीक है? इसमें भी जब आप एक्सपोर्ट करो ना video तो इसमें भी वाटर मार्क आ जाएगा, ठीक है? तो उसका भी टेंशन आप ना लो। Video के लास्ट में मैं आपको बताऊँगा कैसे आप वाटर मार्क को रिमूव कर सकते हो किसी भी video से, ठीक है? लाइक आप यहाँ पे देख सकते हो, इसमें भी वही ये वाला वाटर मार्क आ गया, ठीक है? तो इसका टेंशन लेना ही नहीं है, जस्ट आप यहाँ पे जो डाउनलोड का ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर दो, आपके गैलरी में ये सेव हो जाएगा, ओके? तो ये हमारा सेकंड एप्लीकेशन था। अब थर्ड एप्लीकेशन है हमारा blink ऐप, जो कि आपको इजीली गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाता है, तो आप वहाँ से इसे इंस्टॉल कर लेना। फिर इसे आप ओपन करोगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। फिर यहाँ पे आपको एक प्लस का बटन देखने को मिल रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पे ऑटो कैप्शन का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ आप क्लिक करना, ठीक है। यहाँ आप क्लिक करोगे आपके डिवाइस में जितना भी वीडियोज होगा वो सारा आपके सामने आ जाएगा। अब जिसे जिसमें आप कैप्शन ऐड करना चाहोगे उसे आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि इस बार मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। फिर जिस लैंग्वेज में आप कैप्शन जनरेट करना चाहते हो वो लैंग्वेज आप यहाँ सेलेक्ट कर लेना, जैसे कि इसके ऊपर आप क्लिक करो तो बहुत सारे लैंग्वेज आ जाएंगे। जिस लैंग्वेज में चाहते हो उस लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हो। हिंदी आप यहाँ चूज़ कर सकते हो, या फिर अगर इंडिया का इंग्लिश आप चूज़ करना चाहो तो उसे भी सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मैं इस बार इंग्लिश कर लेता हूँ, बार बार हमने हिंदी किया, इंग्लिश कर लिए, फिर डन कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको ऐड इंग्लिश का ऑप्शन एक देखने को मिलता है, मतलब कैप्शन का, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ आप क्लिक करोगे then थोड़ा सा वेट करना होगा एंड यहाँ पे ये प्रोसेसिंग होगा और आपका जो कैप्शन होगा वो आपकी video के ऊपर अप्लाई कर दिया जाएगा। लाइक आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे कैप्शन जनरेट हो चुका है और इसमें भी सेम चीज़ है, अगर आपको स्टाइल वगैरह चेंज करना है तो जस्ट स्टाइल के ऊपर क्लिक करना, जो डिज़ाइन आपको सही लगे उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। इसमें तो काफ़ी सारे डिज़ाइन है, मतलब जितने भी एप्लीकेशन मैंने आपको बताया उनमें से सबसे ज़्यादा डिज़ाइन से इसी में आप यहाँ देख पा रहे हो, ठीक है। तो जो सही लगे उसे आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो, जैसे कि ये सब काफ़ी प्रोफेशनल लगते हैं देखने में, आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो ये सबको सेलेक्ट कर सकते हो। फिर ये वाला भी है तो इसे भी आप यहाँ चूज़ कर सकते हो, ओके। जैसा सही लगे उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना, जैसे कि ये वाला भी काफ़ी सही लग रहा है, मैं फ़िलहाल इसे रख लेता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद आपको यहाँ फॉन्ट वगैरह का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से आप इनका जो फॉन्ट वगैरह है उसे भी आप यहाँ चेंज कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे एनिमेशन वगैरह बना सकते हो। तो जैसा सही लगे उस तरीके से आप यहाँ से अरेंज कर लेना। फिर आप यहाँ पे डन करोगे तो आप देख सकते हो आपका जो कैप्शन वो जनरेट करके आपको यहाँ पे दे दिया गया, आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप ये तीनों एप्लीकेशंस में कैप्शन को जनरेट कर सकते हो। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए एक्सपोर्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है, उसके बाद ओरिजिनल क्वालिटी को ही सेलेक्ट करके जस्ट एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना, तो आपके डिवाइस में ये सेव हो जाएगा, ठीक है। सो ये था हमारा तीन एप्लीकेशन जिनमें कि हम फ्री में ऑटो कैप्शन जनरेट कर सकते हैं, बट जनरेट करने के बाद इन सभी में हमारा जो है वाटर मार्क आ जा रहा है, ठीक है, आप यहाँ देख पा रहे हो। तो ये वाटर मार्क को कैसे हटाया जाता है ये मैं आपको अभी बता सकता हूँ, लेकिन video का ड्यूरेशन काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया है, इसलिए मैंने इसे सेम टॉपिक के ऊपर पहले से video बना के रखा हुआ है।
इस video को आप देख लेना, ठीक है। इसका लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा, वहां से जाके आप चेकआउट कर लेना, देख लेना, बहुत ही आसान तरीका है, ठीक है। साथ ही में आप ये वाला video भी देख सकते हो। इस video में बेसिकली मैंने ये बताया है कैसे आप blink ऐप को बिल्कुल फ्री में यूज़ कर सकते हो। जैसे कि होता ही है ना कि दो तीन बार आप इसे यूज़ कर लोगे फिर आपको ऐड देखना पड़ेगा, ठीक है। तो वो ऐड ना देखने के लिए आप ये तरीका को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो इस video में इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वाले video में। तब तक के लिए खुश रहो और खुशियां बांटते रहो।